सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहोतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमी जी नेट पर दोस्तो आज हम मैथमेटिकल रिजनिंग में एज वाले कोशन करने वाले हैं आपने काफी तरह के ऐसे कोशन देखे होंगे जिसके अंदर पिता की जो उमर होते हैं वो बेटे की उमर से तीन गुना जादा दी होते हैं और कहते कि दस सालवाद उनकी उमर इतनी हो जाएगी त उनके वरतमान उमर कितनी हैं तो इस तरह के कोशन यूजी सी नेट में भी काफी कोशन आज तक आये हैं और आगे भी इनमें से आने के संभावना है तो ये टोपिक करना हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है तो दोस्तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहु जो वीडियो होगी और श्याम की जो वीडियो होगी उसमें हम आपको most important question के बारे में बताएंगे और उनका mock test भी लेंगे इस group में आपको दोस्तो दस unit के PDF study notes दिये जाएंगे इसके अलावा आपको 2012 से लेकर 2019 तक topic wise old paper PDF दी जाएगी और इसके साथ साथ आपको हर unit में most important repeated question की PDF दी जाएगी तो दोस्तो जल्दी से जल्दी हमारे इस ग्रूप को जोइन कीजिए और अपनी स्टडी अच्छे से कीजिए लिंक वीडियो डिस्क्रेप्शन बॉक्स में दिया हुआ है दोस्तो ये हमारा दिसंबर 2012 के इंदर कोशन आया था और धिरे धिरे हम सभी एर के दिखाएंगे कि कब कब कोशन आये है इसमें कहाए कि दो व्यक्तियों में A और B की आयू का जोड़ कितने 50 वर्ष है 5 वर्ष पुरू उनकी आयू का नुपात 5 नुपात 3 था A और B की वर्तमान आयू क्या है देखिए दोस्तो अगर इस कोशन को करना चाहे तो हम पूरा डिटेल से करे तो वो भी कर सकते हैं विद फॉर्मिले से करे तो लेकिन हमें एक्जाम के अंदर क्या होता है दोस्तो जल्द से जल्द कोशन निकालने की कोशिश करनी होते है तो यहाँ पे इसे हम सोट कट तरीके से कैसे निकालेंगों वो देखेंगे सबसे पहले देखें इन्होंने कहें कि A और B की आयू का जोड कितरह 50 वर्ष है तो इनमें 4 की 4 जो उप्सन है उनमें सभी में इनका जोड कितरह 50 वर्ष दिया हुआ है लेकिन अब दूसरा जो है इस पे हम ध्यान देते हैं पांच वर्ष पूरू उनकी आयू का अनुपात पांच अनुपात तीन था A और B की वर्तमान आयू क्या है ये हमें बताना दोस्तों ठीक है तो हम एक टाइम के लिए मान के चलते कोई भी उप्सन ले लेते जैसे B उप्सन हमने ले लिया तो ये यहाँ पे इन्होंने वर्तमान आयू दी हुई है 35 और 15 वर्तमान आयू दी हुई है अगर हम इनमें 5 पांच वर्ष माइनस करते तो कितना आएगा ये आज़े आएगा हमारा 30 वर्ष और ये आएगा हमारा 10 वर्ष अब देखिए क्या इनके अंदर जो अनुपात है वो 5 अनुपात है तीन का अनुपात आ रहा है या नहीं आ रहा है ये देखिए 10 ये देखिए 10 और 10 का अनुपात है दोस्तों 3 अनुपात 1 है तो ये जो B है हमारा वो नहीं होगा अब देखी अब हम option number 1 देखते हैं यह जो है इसके अंदर 30 है और 20 है 30 में से जब हम 5 माइनिस करेंगे और 20 में से 5 माइनिस करेंगे यह हो जाएगा हमारा 25 और यह हो जाएगा हमारा 15 अब देखते हैं 25 और 15 इनके अंदर अनुपात कितना है इसके अंदर देखे यह जाएगा 25 ये 5 और ये 5 ती ये 15 यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनका नपात कितना निकल रहा है पांच नपात तीन निकल रहा है और इन दोनों का जो जोड़ है वो भी 50 आ रहा है तो इस तरह से दोस्तों हम सोटकट तरीके से भी इस कोशन को कर शकते हैं बिलकुल असानी से और इस तरह से सोटकट मैथ्टर से करेंगे और दोस्तों अगर आपको ये कोशन अभी वी समझ में नहीं आया तो आप हमें बता सकते हैं आप हमें वर्टसप पे मैसिज किया करें दोस्तों स्क्रीन सोट के साथ और बताया करें कि सर मुझे ये कोशन नहीं आया तो हम आपको व सुनीता की उम्र से तीन गुनी थी अनिल की वर्तमान उम्र क्या है वो हमें बतानी है सबसे पहले हम यह लिखते हैं कि सुनीता की जो उम्र है वो माल लेते है एक्स है तो अनिल की जो उम्र है वो क्या होगी दोस्तो टू एक्स यहां पे हो जाएगी अब देखे तीन वर्स पहले यानि कि तीन साल पहले की ये बात कर रहा है तो उसकी उमर सुनीता की उमर से तीन गुनी थी तो अब देखे इसमें क्या होगा इन दोनों में हम माइनस थरी थरी कर देते हैं यहाँ भी और यहाँ भी 2X माइनस थरी कर देते हैं अब देखिए इन दोनों को बराबर करने के लिए हमें क्या करना होगा ये देखिए इससे थोड़ा सा ध्यान से पढ़ने की जुरूरत है तीन वर्स पहले उसकी उमर सुनीता की उमर से तीन गुनी थी यानि कि इसकी उमर से सुनीता की उमर से तीन गुनी थी तो इसको हम क्य क्या करेंगे दोस्तों 3 से multiply करेंगे यानि कि जिसकी उमर कम हो उसको हम multiply करेंगे तो हमारी equation equal होगी अब देखिए यह हो जाएगा 3 x म माइनस 3 तिन त्या 9 यहां पर ओगा 2 X माइनस में 3 यह हो जाएगा हमारे पास अब देखिए यह जो 2 x है यहाँ पर आएगा तो यह हमारे पास रह जाएगा दोस्तो एक रह जाएगा और फिर यह जो नो है नो यहाँ पर आएगा यहाँ पर यह नो माइनस का है यहाँ के क्या हो जाएगा इस तरफ पलस का हो जाएगा पलस के नो माइनस के थरी तो कितना रह जाएगा हमारे पास X बराबर में क्या जाएगा 6 आ जाएगा अब देखिए X क्या आया है X आया हमारे पास सुनीता की उम्र आई है X अब अनील की उमर क्या होगी 6 दुनी 12 यहां पे आ जाएगी और यही इसने पूछा कि अनील की वर्तमान उमर क्या है तो यह दोस्तो 12 उमर इन्होंने दी हुई है दोस्तो आप इसका स्क्रिन सोट ले सकते है और अगर समझ में ना आए तो आप ये वीडियो एक बर दोबारा देखना आपको समझ में आया जाएगी ये एक्वेशन और अगर समझ में ना आए तो आप हमें 27 वर्ष है अब मद्हमान का मतल़ होता है दोस्तो उनका हाफ एव्रेज यानि की हाफ आधा कहते हैं मद्हमान ठीक है पिता और उसके पुत्तर की आयू का मद्हमान 27 है तो यानि की पिता को हम P लिखे देते हैं और बेटे को हम B लिखे देते हैं दोनों की आयू का योग कितना है चोंवन वर्स है अब देखिए यहां पे हमारी दो इक्वेशन बन रही है एक तो सबसे पहले पिता और पुत्तर की आयू का योग कितना है चोंवन अब यह देखे, चारो के चारो ओप्सन है ना, चारो को आप एड़ कर ले ना, चारो की उमर चौमन वर्स आ रही है, तो सबसे पहले यहां से तो हमारा कॉशन निकल नहीं रहा, अब दूशरा देखते, अठारा साल बाद, अब देखे अठारा साल बाद की यह बात कर रहा है अपने पुत्र की आयू से दो गुना हो जाएगा अब देखी ये जो option है ना इन सभी में 18 18 add करके देखे लिए इन में से random तरीके से आप एक ले लीजी हम ले लेते हैं जैसे ये ले लेते हैं 40 ले लेते हैं 40 जमा में 18 हमने किया ठीक है और फिर हम 14 जवा में 18 करते हैं अब देखिए 40 में से 18 एड़ किया तो यह कितना हो जाएगा और 14 पलस में 18 करेंगे तो यह कितना आएगा दोस्तो 18 दूनी 36 और यानि की 32 यहाँ पे आ जाएगा अब देखिए इसमें का है कि 18 साल बाद पिता अपने पुत्तर की आयू जाएगा यहाँ पे हम देखि सकते कि यह दो गुना नहीं है यह जो अठावन एट्था का दोगना नहीं है तो यह जो ऑप्षन अपना टू है यह नहीं होगा अब हम ऑप्षन नम reflective देखते हैं अब ए में ए करके देखिए दोस्तों ए करके दिखा रहे हूँ हुआ है आप 18 ये हो जाएगा 30 अब ये देखी ये बिलकुल सही आ रहा है ये जो 60 है ये 30 का दो गुणा है ये जो नीचे वाली है हमारी पुत्तर की आयू है और उपर वाली हमारी पिटा की आयू है तो दोस्तो उस त्रीके से आप बिलकुल असानी से shortcut method अपना के वी कोशन निकाल सकते हैं और दूसरा जो traditional तरीका है वो उस तरीके से निकाल सकते कि पिता की आयू और पुतर की आयू का योग है वो हमारा 54 वर्स है जैसे कि P plus में B हो गया 54 वर्स तो P क्या होगा P हो जाया 54 माइनस में B इस तरीके से आप निकाल सकते और आगे फिर 18 साल का करके वो पूरा लंबा प्रोसस करके ये कोशन आप निकाल सकते हैं लेकिन बैटरी ये रहेगा कि आप उप्षन में पूट अप करके देखे वहां से जल्दी उप्षन आजाएगा और अब हम अगला कोशन देखते दोस्तों ये हमारा जून 2015 का कोशन है इस किंदर देखे वर्तमान में एक व्यक्ति अपने बेटे से चार गुना बड़ा है तो इसे देखे इसे हम कैसे करेंगे इसमें हम सिस्टमेटिक धन से चलने की कोशिस करेंगे वर्तमान में एक व्यक्ति अपने बेटे से चार गुना बड़ा है तो पहली लाइन से ही हमें कोशन को साथ में लेके चलना है यहाँ पर इसने कहा है कि एक व्यक्ति अपने बेटे से चार गुना बड़ा है क्योंकि इसने कहा है कि बेटे से 4 गुना बड़ा है अपनी पत्नी से 3 साल बड़ा है और जो इसकी पत्नी है इसका मतलब क्या है दोस्तों यहां से पढ़ने की कोशिश किजी अपनी पत्नी से 3 साल बड़ा है तो इसका मतलब क्या है तो इसकी जो पत्नी है P से डिनोट करते हैं वो क्या होगा 4X-3 यानि कि सीधा सा मतलब है कि इसकी जो पत्नी है वो अपने पत्ती से 3 साल छोटी है यह हमारी equation बन गई अब आगे देखते हैं 3 साल के बाद, 3 साल बाद की यह बात कर रहा है 3 साल के बाद, उसके बेटे की आयू 15 साल हो जाएगी अब 3 साल के बाद, 3 साल के बाद equation क्या बनेगी? X पलस में 3, कितनी हो जाएगी? उसकी उमर 15 साल हो जाएगी, यह देखिए यह equation चो बन रहे हैं उससे समझने की कौशिश करो दोस्तो तीन साल के बाद उसके बेटे की आयू 15 वर्स हो जाएगी बेटे की आयू यह है इसे में 3 एड़ कर दिए तो टोटल कितनी हो जाई पंधरा वर्स हो जाईगी यहां से X हमारा कितना आ रहा है दोस्तो 15 माइनस में 3 करेंगे तो क्या जाएगा हमारे पास 12 आ जाएगा अब देखे 12 क्या है हमारे पास 12 है बेटे की आयू और पतनी की आयू की इक्वेशन क्या है 4X माइनस 3 अब 4X की जगे जब हम 12 रखेंगे यहाँ पर हम करके देख लिते है 4 इंटो में 12 माइनस में 3 तो 12 चोके 48 48 में से 3 गया क्या आएगा दोस्तो 45 हमारे पास आ गया यह जो 45 है ना दोस्तो यह 45 जो लेडिस है उसकी वर्तमान आयू है ठीक है ना उसकी प्रजेंट आयू है अब देखिए उसे वेक्टी की पतनी की आयू 5 साल बाद कितनी होगी तो 45 के इंदर जब हम 5 एड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा 50 इसका अंसर आ जाएगा तो दोस्तो इस तरह से बिलकुल असानी से यह कोशन भी निकाल सकते हैं बस इन कोशन में थोड़ा सापको सोचने की जरूरत होते हैं बिलकुल असान कोशन होते हैं और अब हम अगला कोशन देखते दोस्तो अगला कोशन आया है अगस्त 2016 में आया है एक समय माता अपने पुत्तर से तीन गुनी बड़ी है अब देखिए इसमें भी हम सुरूर से लेके चलते हैं कि एक माता अपने पुत्तर से तीन गुनी बड़ी है यानि कि उसका जो बेटा है उससे तीन गुना बड़ी है तो यहाँ पे हम देख सकते हैं चलिए इसके जो उप्सन हम बाद में देखते हैं पहले पूरा स्टेटमेंट पढ़ते हैं 15 वर्सों के बाद उनकी आयू का पूछी दोस्तों अगर दोनों की उम्र पूछते ना यहाँ पे 10 में जैसे 10 दिया हुआ होता तो हम कुछ करके देख सकते थे तो इसमें अब हमें सिस्टमेटिक धंग से चलना होगा अब देखी इसमें हम सुरू से क्या करते एक समय माता अपने पुत्तर से तीन गुनी ब अब देखे 15 वर्षों के बाद उनकी आयू का जोड़ 70 वर्ष हो जाता है 15 वर्षों के बाद अब 15 वर्ष एड़ करते इनमें देखे जैसे यह हमने एड़ कर लिया 15 और यहाँ पे भी हमने एड़ कर लिया 15 अब देखते यह हो गया 4 एक्स जमा में 15 जमा में 15 तीस हो गया तो 15 वर्स के बाद उनकी आयू का जोड कितने है दोस्तो 70 वर्स दिया है और यहां पे जो हमने 15 वर्स के बाद एड किया है तो यह हो गया 4x प्लस में 30 यहां पे equal to कितने है इसके 70 के बराबर है अब देखिए यह जो 30 है दोस्तो यहां पे आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस होगा 70 में से 30 जाएगा यह आजाएगा 40 40 बराबर में 4x और 4x अब यह देखिए यह जो 4 यहां पे गुनावे यहां के क्या होगा भाग होगा तो जो x की value होगी मैं यहां पे बता देता हूँ 4x बराबर में 40 तो x क्याएगा दोस्तो 40 बटे में 4 यानि कि यहां पे क्या जाएगा 10 x की जो value है हमारे पास क्या आईए दोस्तो वो आईए हमारे पास 10 आईए है यनि कि बेटे की जो वर्त्मान उम्र है वो कितनी आई है दस आई है अब देखिए यहाँ पर हमें कोशन देखना कि 10 वर्षों के बाद मा की आयू कितनी होगी वो हमें बतानी है अब 10 वर्षों के बाद सबसे पहले मा की आयू देखते यहाँ पे कि क्या आयू है वर्तमान आयू क्या है उनकी यह देखें वर्तमान आयू मा की क्या है 3x पलस में 15 3x का मतलब क्या हुआ दोस्तो x की जब हम 10 अब 10 रखेंगे ये रोकिया अब देखिए जो हमारी मा की जो उम्र आई थी वो क्या आई थी दोस्तों थरी एक्स प्लस में 10 आई थी स्वरी थरी एक्स प्लस में 15 आई थी वर्तमान आयू और 10 जो एक्स था वो हमने 10 निकाला था तो 3 इंटो में 10 जमा में 15 यह हो जाए 30 यह हो जाएगा 15 यह टोटल हो जाएगा 45 हो जाएगा 45 ही इनकी वर्तमान आयू है दोस्तों इसकी मा की जो है वर्तमान आयू है अब यह कह रहा कि 10 वर्षों के बाद तो 10 वर्ष के बाद क्या होगा 45 जमा में जब हम 10 करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास पच्पन आजए और पच्पन जो अनसर वो अप्शन नमबर टू में दिया हुआ है तो दोस्तो इस तरह से बिलकुल असानी से आप उम्र वाले कोशन कर शकते हैं कोई भी इसमें मुश्किल बात नहीं है और तो दोस्तो आप ये सभी के सभी कोशन आप ए हमारी वीडियो अच्छे लगी तो उसी वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए केमेंट कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और घंटी का बटन जरूर दवाए ताकि आ आप हमारी आने वाली वीडियोज को साने से देख सके हैं थाइंक्यू दोस्तों